जांजगीर चांपा के खराओत के मुख्य मार्ग में यातरी बस ने बैक सावार तीन लोगों को चल दिया हासे में दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई है वही एक गंभीर घायल को खराओत अस्पताल भेजा गया है जिसे बिलाशपूर रेफर करने की तैयारी की जारी है गटना के बाद सिवरी नराएंड पुलीस मौके पर है पुलीस ने घटना कारित बस को थाना में निरूध किया है पुलिस ने बताया कि खराओत के बस स्टेंड के आगे मोड पर सीवरीन रायार रोड में बस ने बाइक सवार तिन लोगों कुछल दिया है घटना में दो वेक्ती की मौत हो गई है एक गंभेर रूप से घायल है में तक दो वेक्ती छत्रू पटेल और सोना राम पटेल अमलीडी गाओं के रहने वाले थे वहीं घायल वेक्ती सुरेश पटेल घट मरवा गाओं के रहने वाले बताये गए हैं घटना इस्थल पर नगर पंचायत खराओत के अध्यक्ष कांती के सरवानी भी पहुँचे थे और इस्थानी लोगों ने घायल को अस्पताल पहुँचाने मदद की घटना कारीज बस को थाना भीजवा दिया गया है और मामले पुलीस द्वारज जांच की जा रही है आज करीबन बारा बजे सिवरी नरान खरोद मेर रोड पर एक बस और एक बाइक के बीच में एक्सिडेंट हो गया जिसमें बाइक में सवार दो व्यक्ति छत्रू पटेल और सोना राम पटेल जो अमल्डिहा थाना बिलाईगड के निवासी हैं उनकी मृत्यू हो गई और एक सुरेश पटेल निवासी घाट मडवा थाना की धवरी का वो घायल है जिसको प्राथमी किलाज खरोद में कराने कि पस्चात उसको बिलाजपूर रिफर किया गया है मामले में विधिवत करवा ही की जा रहे हैं